केजरीवाल दौड़ रहे हैं, भागम भाग का खेल खेल रहे हैं, कभी उत्तर कभी दक्षिण, कभी पूरब तो कभी पश्चिम। दिल्ली का कामकाज छोड़ करके दौड़ रहे हैं। क्यों दौड़ रहे हैं? अब मैं आपको कुछ दिनों की तस्वीरें दिखा देता हूं। झारखंड के मुख्यमंत्री शिबू सोरेन से मिलने पहुंच गए। उससे पहले तमिलनाडु के मुख्यमंत्री स्टालिन से मिले, फिर लेफ्ट नेताओं से भी मिले, सबसे मिल रहे हैं। क्यों मिल रहे हैं आपको अंदाजा हुआ कि नहीं? तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर से मिलने पहुंच गए, उससे पहले एनसीपी प्रमुख SharadPawar से मिलने पहुंच गए। ये जो दिल्ली का Ordinance वाला मामला है ना, उसी लिए मिल रहे हैं। लेकिन कैसे कैसे कब कब मिल रहे हैं वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। उद्धव ठाकरे से भी मिला है, उनको कैसे छोड़ दे, आजकल तो वो भी एंटी Modi ब्रिगेड का हिस्सा हो चुके हैं। बंगाल जाकर ममता बनर्जी से भी मिला है। इससे पहले बिहार के मुख्यमंत्री NitishKumar और फिर बिहार के डिप्टी सीएम जो कभी पहले बहुत भ्रष्ट मानते थे tejaswiyadav, उनसे भी मुलाकात की। लेकिन क्या दोस्तों आपको लगता है कि केजरीवाल दिल्ली Ordinance बिल को रोक पाएंगे? जो केंद्र सरकार अध्यादेश लेकर आई है, सब डुगडुगी बजा रहे हैं कि मैं आपका साथ दूंगा, आपका ही साथ दूंगा, लेकिन क्या रोक पाएंगे? क्योंकि राज्यसभा में विपक्ष का एक बड़ा जो गुट है भाजपा के बाद, वो तो Congress है। Congress का तो सपोर्ट मिला नहीं। लेकिन मान लीजिए चूंकि केजरीवाल ने RahulGandhi और Congress अध्यक्ष Kharge साहब से भी टाइम मांग लिया, अब कांग्रेसी जो मांग कर रहे हैं हो सकता है वो नाक रगड़ कर माफी भी मांग ले, ये हो सकता है, क्योंकि केजरीवाल तो माफी मांगने का इतिहास है। तो भी क्या अध्यादेश में केजरीवाल जीत पाएंगे? मुझे नहीं लगता दोस्तों, और नहीं जीतेंगे ये मैं लिख करके भी दे सकता हूं, क्योंकि राज्यसभा में गणित साथ नहीं है। ये Congress और तमाम विपक्षी दल अगर मिल भी जाए तो भाजपा एनडीए का तो खुद का 110 सीट है और बहुमत के लिए तो 9-10 सीटें ही चाहिए। और उन इन परिस्थितियों में आप देखिए, अगर नवीन पटनायक और ये जगन मोहन अगर मिल गए, जो मिल भी गए थे अभी आपने देखा पार्लियामेंट वाले मुद्दे पर, और मिलना ही है, तो फिर कौन सी बड़ी बात हो गई। यानी केजरीवाल एक हारी हुई लड़ाई लड़ रहे हैं। क्यों लड़ रहे हैं? अब आपके मन में यह सवाल उठता होगा ना कि जब केजरीवाल को भी पता है कि वो नहीं जीत सकते, तो फिर वो दिल्ली का कामकाज छोड़ करके क्यों पूरे देश में चक्कर लगा रहे हैं? अब इस बात को समझने के लिए दोस्तों आपको एक कहानी सुनाता हूं। ये कहानी सुनकर आपको समझ में आएगा कि केजरीवाल इस देश के साथ कौन सा खेल खेल रहे हैं।
अब कहानी कुछ इस प्रकार से है। एक गांव में दो व्यक्ति था। आप इस कहानी के लिए मैंने स्केच भी बनवाया, आप स्केच में उन चीज़ों को देखते चले जाइएगा। एक गांव में दो व्यक्ति था। एक कम पढ़ा लिखा व्यक्ति जिसका नाम संजीव था और वो कुम्हार था, बहुत ही शानदार कुम्हार। और एक दूसरा व्यक्ति जो पढ़ा लिखा था, उसका नाम सरजीवाल था। अब ये संयोग देखिए, और वो व्यक्ति सेल्समैन का काम करता था, यानी कुम्हार जो मिट्टी के बर्तन बनाता था और गांव में जो कुटीर उद्योग का काम होता था उसे सरजीवाल जी बाहर बेचते थे। लेकिन सरजीवाल जी बड़े अमीर थे, शहर में जाकर बेचते थे। तो एक दिन कुम्हार ने सरजीवाल से कहा, यार मैं तो बर्तन बनाता हूं लेकिन गरीब हूं, और तुम ऐसी, ऐसा कौन सा काम करते हो यार, यही बर्तन और यही सारी चीजें ले जाकर बेचते हो शहर में, लेकिन तुम इतने अमीर हो। तो जानते हैं सरजीवाल ने क्या कहा कि तुम भी अपनी चाक पर मिट्टी से रुपये बना सकते हो। वो बोलने लगा, मतलब कुम्हार ने उससे पूछा ना कि तुम्हारे पास कौन सी मशीन है यार जो इतने पैसे कमा रहे हो। अब ये मशीन से वो राहुल वाला मशीन मत समझिएगा कि एक तरफ से आलू घुसेगा और दूसरी तरफ से सोना निकलेगा। यहाँ तो सब जानते हैं ना कि ये तो मजाक की बात है, इस ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। लेकिन उस सरजीवाल ने कहा कि तुम भी अपनी चाक पर मिट्टी से रुपये बना सकते हो। तो कुम्हार बोला कि भाई बना तो मैं दूंगा, लेकिन वो रुपये भी तो मिट्टी के ही बनेंगे ना। तो जानते हैं सरजीवाल ने क्या कहा? सरजीवाल ने कहा कि तुम ऐसा करो, अपने चाक पर हजार रुप-, हजार मिट्टी के रुपये बनाओ, मतलब मिट्टी के हजार रुपये बनाओ। तो कुम्हार बोला कि भैया मिट्टी का मैं बना तो दूंगा लेकिन उससे क्या होगा? तो बोला मैं सचमुच में उसे रुपये में कन्वर्ट करके दिखाऊंगा, मतलब मिट्टी के हजार रुपये बनाओ, मैं तुमको हजार रुपये में बदल करके दिखाऊंगा। अब इस बात पे बहस छिड़ गई, लेकिन कुम्हार को चूंकि काम था, वो तो काम करता था ना, काम के बदले ही वो पैसे कमाता था। बोला ठीक है मैं तुमको बना करके दे दूंगा। और इसके बाद दोस्तों बात आई गई हो गई। महीने भर बाद, बड़े इंटरेस्टिंग स्टोरी है दोस्तों, आप बड़े ध्यान से समझिए तभी आपको ये केजरीवाल की कहानी समझ में आएगी। महीने भर बाद कुम्हार से सरजीवाल ने फिर पूछा कि क्या हुआ, तुम पैसे देने वाले थे। कुम्हार ने कहा कि यार समय नहीं मिला, काम थोड़ा ज्यादा है, त्योहार बीत जाने दो, फिर तुम्हें बनाकर दे दूंगा। फिर महीने भर बाद उसी गांव में जब चार पांच लोग खड़े थे, कोई चौराहा होगा, तो वहां सरजीवाल फिर कुम्हार के पास पहुंचा। बोला यार अब तो समय बीत गया, तुम हजार रुपये दिए ही नहीं, दो महीने हो गए।
फिर वहां मौजूद जो कुम्हार है उसने उन लोगों को समझाया कि अरे यार ये मिट्टी के रुपये मांग रहा है, जो माने बात हुई आई गई हो गई। अब समझते ही हैं कि अब गांव में जब बातचीत होती है चौक चौराहे पे तो क्या होती है। अब क्या स्थिति हुई ये समझिए। अब कुम्हार जहां भी मिले उस सरजीवाल जी से, जितने लोग भी हों, तुरंत वो पूछ देता है यार तुम हजार रुपये देने वाले थे दिए नहीं। तो कुम्हार बोलता हाँ हाँ यार दे दूंगा, देखो अभी टाइम नहीं है, तुम थोड़ा सा टाइम दो, दे दूंगा। कुम्हार मतलब टाल जाता, लेकिन मिट्टी के रुपयों की बात अब नहीं उठी। जो बात मिट्टी में थी वो मजाक कर रहा था, वो भी बोल रहा था कि दे दूंगा। अब देखिए छह महीने के बाद क्या होता है। छह महीने के बाद सरजीवाल ने पंचायत बुलाई और कुम्हार पर हजार रुपए की देनदारी का दावा ठोक दिया। अब देखिए स्थितियां कैसी है। गांव में दर्जनों गवाह हैं जिनके सामने सरजीवाल ने कुम्हार से हजार रुपए मांगे और उसने कहा कि हाँ मैं दूंगा। बोला हाँ जी मैंने तो सुना है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जिनको पता था कि ये मिट्टी वाली शायद बात हो रही है, लेकिन वो माइनॉरिटी में थे तो उसकी बात नहीं मानी गई और लोग हंसने लगे कि यार ये कौन सी बात है यार, मिट्टी का हजार रुपया कोई मांगता और कोई देता है क्या। तो फिर पंचायत ने हुक्म सुनाया कि आपको हजार रुपये देने पड़ेंगे। अब पंचायत छटने पर दोस्तों सरजीवाल ने उस कुम्हार को समझाया कि देखा मेरे पास रुपये बनाने की मशीन है और इस मशीन में मिट्टी के रुपये कैसे सचमुच के रुपये बन जाते हैं। समझ में आया आपको? अब इस कहानी से आपने क्या समझा दोस्तों? इस कहानी में आप न्याय, नैतिकता और विश्वास के प्रपंचों में ना पड़े, बल्कि जो सरजीवाल कर रहा है वो उसकी टेक्निक थी, उसे कहते हैं नैरेटिव बिल्डिंग। नैरेटिव बहुत लोगों को समझ में नहीं आता है, यही है नैरेटिव और इसे ही, इस पूरी प्रक्रिया को नैरेटिव बिल्डिंग कहते हैं, यानी कथ्य का निर्माण जो कि सत्य और तथ्य दोनों से अलग है। यानी केजरीवाल की कहानी में, में अब फिर से आइए। केजरीवाल को यह पता है कि वो जो कर रहे हैं उसका संवैधानिक प्रक्रिया से भी कोई लेना देना नहीं है, उसका दिल्ली के हित से भी कोई लेना देना नहीं, वो भ्रष्टाचार से जुड़ा हुआ मामला है और वो जीत भी नहीं सकते, ये भी जानते हैं। लेकिन वो एक ऐसे नैरेटिव को बनाने में जुड़े हैं जहां पर इस देश के लोगों को भ्रमित किया जा सकता है।
लेकिन इस बार सामने Modi सरकार है। ये तो समझिए कि केजरीवाल जी का दुर्भाग्य, अगर केंद्र में Congress की सरकार होती ना तो ये केजरीवाल जी उसे नोच कर खा गए होते। तो केंद्र में केजरी Modi की सरकार है और इसी वजह से एक ईमानदार सरकार के सामने इस बार केजरीवाल ऐसा फंस गए हैं कि उनका ये सारा का सारा नैरेटिव बिल्डिंग भी धरा का धरा रह जाने वाला है और यही आज के वीडियो में दिखा रहा हूं। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। पढ़े लिखे केजरीवाल भले ही नैरेटिव की लड़ाई में पूरी शिद्दत से लगे हों, केंद्र सरकार को, Modi सरकार को बदनाम करने में लगे हुए हों, दिल्ली के हित की बात कहकर अपने भ्रष्टाचार को ओढ़ने में लगे हुए हों, लेकिन कानूनी लड़ाई में वो बुरी तरह से उलझ चुके हैं। और मैं आपको बिल्कुल लेटेस्ट तीन चार खबरें बता देता हूं, आप एक एक करके देख लीजिए। देखिए हाईकोर्ट ने सिसोदिया से क्या कहा है। If policy was good, so good, why was it withdrawn? HC ask Sisodia. जानते हैं DelhiHighcourt ने सिसोदिया से क्या पूछा है? केजरीवाल जी कहते थे ना कि हमारी शराब नीति तो एकदम शानदार है जी, पूरी दुनिया में ही बोलते हैं वो। तो हाईकोर्ट ने सिसोदिया से पूछा है कि अगर आपकी ये शराब पॉलिसी, शराब नीति इतनी ही अच्छी थी तो आपने वापस क्यों ले ली? और जान लीजिए, सबूतों को देखते हुए हाईकोर्ट ये समझ गया है दोस्तों कि इस शराब घोटाले में कौन कहां तक कितनी शिद्दत से घुसा हुआ है, किसने कितना खाया है, ये सब भी समझ में आ रहा है, क्योंकि ये जांच की प्रक्रिया है। और इसीलिए दोस्तों Manishsisodia आज भी जेल में हैं। लोअर कोर्ट के बाद DelhiHighcourt ने भी जमानत देने से इनकार कर दिया है। क्यों जानते हैं? क्योंकि अदालत का मानना है कि यह मामला बहुत ही गंभीर है और अदालत ये भी मानती है दोस्तों कि इस गंभीर मामले में Manishsisodia जैसा व्यक्ति जो अह-, अहम विभागों का मंत्री रहा है, वो सबूतों को मिटा सकता है। अब मैं आपको कुछ और चीजें दिखा देता हूं। शराब घोटाले में Manishsisodia के साथ मिलकर घोटाले करने वाले शरत चंद्र रेड्डी कोर्ट के सामने सरकारी गवाह बन गए हैं। अब सरकारी गवाह बनने का मतलब ही है कि ये लोग बहुत बड़ी मुसीबत में फंसने वाले हैं। और इसका ये भी मतलब है दोस्तों, आप बड़े ध्यान से समझ जाइएगा कि इस घोटाले की आंच में सीधे केजरीवाल भी आने वाले हैं। केजरीवाल जी से तो पूछताछ भी हो चुकी है। और एक बात ये भी याद रखिए कि इससे पहले Manishsisodia के बहुत ही करीबी दिनेश अरोड़ा भी सरकारी गवाह बन चुके हैं। इसके अलावा एक और बड़ी खबर मैं आपको देता हूं। ये सारी की सारी खबरें इसलिए महत्वपूर्ण हैं क्योंकि ये सबके सिरे केजरीवाल से भी जुड़ रहे हैं।
दिल्ली में जो अतिरिक्त, दिल्ली में सतर्कता विभाग के विशेष सचिव राजशेखर, जानते हैं ना ये मामला क्या चल रहा है। अभी जब इनको हटाया गया था तो इनके विभाग से सारी फाइलें भी चुरा ली गई थी। उसमें कौन-कौन सी फाइलें थी? उसमें Sheeshmahal वाली भी फाइल थी, जिन जो इनके घर में करोड़ों रुपए का महल बना दिया गया। आम आदमी है, आम घर में रहते हैं, बंगला नहीं लेंगे, गाड़ी नहीं लेंगे, और बंगले में ही करोड़ों रुपए फूंक दिए। और मैडम चीफ मिनिस्टर भी उसमें सामने आई हैं। तो ये जो सचिव है राजशेखर, उन्होंने दिल्ली पुलिस में एक एफआईआर दर्ज कराई है। ये एफआईआर उस मामले में दर्ज कराई गई है जिसमें ये बात सामने आई है, और अब तो सीसीटीवी फुटेज भी आ गया बाद में दोस्तों, कि इनके दफ्तर से गोपनीय फाइलों को बाहर ले जाया गया। यानी एक मामला और बढ़ गया। वैसे भी मैंने आपको तो ए टू जेड घोटाले दिखा चुका हूं। ये तो केजरीवाल जी ने 6-7 साल में वो काम कर दिया जो Congress 75 साल में नहीं कर पाई है। एक बात समझ लीजिए दोस्तों कि केजरीवाल उस समय एकदम से, जैसे कहते हैं ना कि उत्साह, अति उत्साहित हो गए जब Supremecourt ने उनके हाथों में ये अधिकार दे दिया कि दिल्ली में जो सरकारी अधिकारी हैं उनकी पोस्टिंग और ट्रांसफर दिल्ली सरकार कर सकती है। केजरीवाल को तो मानो अला, अलादीन का चिराग मिल गया दोस्तों, जिससे उनको लगा कि सारे पाप धुल जाएंगे। और आनन फानन में न केवल उन्होंने खुलेआम अधिकारियों को धमकी दी कुछ ही घंटे के अंदर, बल्कि विजिलेंस विभाग के मुख्य सचिव को हटा दिया। और इस विजिलेंस अधिकारी के पास ही Manishsisodia के घोटाले की जांच की फाइलें थी। केजरीवाल के कई मंत्रियों के खिलाफ जांच चल रही थी और इसमें केजरीवाल के आवास को बनवाने में जो घोटाला हुआ उसकी फाइलें भी शामिल थीं। केजरीवाल जिस लूट पर पर्दा डालकर अपने को कट्टर ईमानदार साबित करना चाहते थे, मौका मिलते ही उन्होंने सबसे पहले वही काम शुरू किया। अब देखिए ना, Supremecourt ने उनको बहुत बड़ा अधिकार दिया। वाकई में एक निश्चित रूप से दिल्ली सरकार के लिए बहुत बड़ी जीत थी, लेकिन उन्होंने दिखा दिया कि अगर उनके हाथ में कोई बड़ी ताकत, बड़ी सत्ता मिल जाए तो वो कैसे उसका बेजा इस्तेमाल करते हैं। तुरंत उन्होंने अराजकता जैसी स्थिति पैदा कर दी और मैं आपको दिखा चुका हूं कि सरकारी अधिकारियों को धमकी देने का काम शुरू कर दिया गया। सारे फैसले पलट दिए, सारे अधिकारी जो जांच कर रहे थे इधर से उधर कर दिए, और तब जाकर के केंद्र सरकार को अध्यादेश का सहारा लेना पड़ा। और अध्यादेश की बात भी, अध्यादेश की बात तो नहीं, सरकारी अधिकारियों को कितना अधिकार दिया जाए, एलजी को कितना पावर दिया जाए, ये बात Supremecourt ने अपने आदेश में भी कहा था और इस पर भी मैं आपको रिपोर्ट दिखा चुका हूं दोस्तों। इसलिए मैं ये बात रिपीट नहीं कर रहा हूं। और जैसे ही केंद्र सरकार का अध्यादेश आया, केजरीवाल जी समझ गए कि अब वो खुद को बचा नहीं पाएंगे और इसीलिए उन्होंने नैरेटिव का खेल खेलने का खेल शुरू किया। स्टालिन के पास पहुंचे, कभी SharadPawar के पास पहुंचे, कभी उद्धव ठाकरे के पास पहुंचे, कभी केसीआर के पास पहुंचे, कोलकाता मिलने के लिए ममता दीदी के पास पहुंच गए। और अध्यादेश आने के एक दिन बाद ही NitishKumar, tejaswiyadav न जाने किस किस से मिले। यानी नैरेटिव की इस लड़ाई में जनता को कंफ्यूज करने का उन्होंने पूरा बीड़ा उठाया। RahulGandhi और Kharge से भी समय मांग लिया, लेकिन यहां भी एक पेंच फंसा हुआ है, क्योंकि दिल्ली प्रदेश के Congress अध्यक्ष अनिल चौधरी का सीधा आरोप है कि केजरीवाल तो सिर्फ ताकत इसलिए चाहते हैं कि वो धन लूट सकें। और जो दूसरे Congress के दिग्गज नेता हैं अजय माकन, वो तो केजरीवाल के घोटालों की पूरी फहरिस्त लेकर बैठे हुए हैं। अब मैं इस वीडियो में केजरीवाल का की जो ये अराजकता है दोस्तों, उसको कंक्लूड करने से पहले आपको एक बयान सुनाना चाहता हूं। इस बयान में पूरी कहानी है कि ये केजरीवाल की राजनीति किस प्रकार की होती है, किस प्रकार से वो अराजकता को आगे बढ़ाते हैं। SanjaySingh ने उन्होंने परिवारवाद के खिलाफ एक बयान दिया था, आप बयान भी सुनिए और उसके साथ वीडियो भी देखिए, फिर आपको समझ में आएगा कि इनकी राजनीति इस देश के लिए कितनी खराब है, कितने निचले स्तर तक पहुंच चुकी है। बयान सुनिए।
आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कब्जे में है। चंद परिवारों ने देश की राजनीति पर कब्जा कर लिया है। चले जाइए महाराष्ट्र, बाल ठाकरे, उद्धव ठाकरे, आदित्य ठाकरे, एक ही परिवार की पार्टी। SharadPawar, सुप्रिया सुले, अजीत पवार, एक ही परिवार की पार्टी। चले जाइए झारखंड, सु-, दुर्गा सोरेन, छ-, सो-, हेमंत सोरेन, शिबू सोरेन, एक ही परिवार की पार्टी। चले जाइए तमिलनाडु, करुणानिधि, कानीमोई, स्टालिन, अलागिरी, एक ही परिवार की पार्टी।
तो देखा आपने दोस्तों, जिस चीज की बुराई करते थे उसी को गले लगा लिया। तो कुल मिलाकर दोस्तों यही कहना चाहूंगा कि केजरीवाल इस देश के कैसे पढ़े लिखे नेता हैं, जिन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई का इस्तेमाल इस देश की जनता को ठगने के लिए किया, अराजकता फैलाने के लिए किया, राजनीति को दूषित करने के लिए किया। ये चाहते तो इस देश में एक नई राजनीति की शुरुआत कर सकते थे। जनता ने यही सोचकर उन्हें मौका दिया था, लेकिन क्या पता था कि जो व्यक्ति भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है वही भ्रष्टाचार के दलदल में फंस जाएगा। जो परिवारवाद को कोस रहा है वही परिवारवाद के आगे घुटने टेक देगा, चरणों में लौट, लौटने लगेगा। तो ये तो केजरीवाल की हकीकत है, लेकिन अच्छी बात यह है कि जनता इस बात को भली भांति समझ रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।